बीबीसी की उस डॉक्यमेंटरी में ऐसा क्या है जिसके दम पर मोदी को कुर्ची से हटाने का दावा किया जा रहा है गुजरात उपद्रों को लेकर बने जिस डॉक्यमेंटरी को दिखाने के लिए पूरे देश में बवाल मचा हुआ है पहली बार खुद पियमोदी ने अपनी जुबान खोली है 2023 चल रहा है लेकिन देश बिरोदी ऐसी ताकते हैं जो अभी भी भारत को 20 साल पीछे 2002 में लेकर जाना चाहती है इस बार इसे BBC की डॉक्यमेंटरी ने जिन्दा किया है दावा किया जा रहा है कि अगर गुजरात उपद्रों पर बनी ये डॉक्यमेंटरी देश के हर घर तक पहुँच गई तो मोदी की पियम वाली कुरसी भी जा सकती है BBC की डॉक्यमेंटरी को अमेरिका और ब्रिटेन जैसे देशों ने प्रोपोगेंडा बताया है और भारत ने इसे देश में बैन कर दिया है लेकिन इसके बाद भी इसे दिखाने की कोशिस की जा रही है इसलिए जिल लोगों को गुजरात उपद्रों का सच जानने का इतना ही शौक है जो लोग BBC की डॉक्मेंटरी को ही असली सच मानते हैं उनके लिए गुजराद उपद्रों की असली डॉक्मेंटरी हम आज आपको दिखाने जा रहे हैं ये रिपोर्ट किसी एजेंडा धारी BBC की नहीं है बलकि हमने असली सच दिखाने के लिए पूरी जानकारी आपके लिए इकठा की है इस रिपोर्ट में हम आपको वो सच बताने जा रहे हैं जिसे हमेशा छिपाया जाता है जिर्फ हिंदूओं और मोदी पर उंगली उठाने के लिए गुजरात उपद्रों का हर बार नाम लिया जाता है गुजरात डॉक्यमेंटरी की शुरुआत गुजरात उपद्रों से नहीं बलकि इस उपद्रों की शुरुआत गोधरा कांड से होती है जहां 1769 राम भक्तों को जिन्दा ट्रेन में जला दिया गया था फरवरी 2002 में बिश्व हिंदू परिषद ने अयोध्या में राम मंदिर बनाने के लिए जप यग्य की शुरुआत की थी देश भर से इस यग्य में शामिल होने के लिए राम भक्त जा रहे थे 27 फरवरी 2002 की सुबह 7 बचकर 43 मिनट पर राम भक्तों से भरी साबर मती ट्रेन गुजरात के गोधरा पहुंची थी इस ट्रेन में 18 कोच थे सभी कोच में कार सेवक थे यही पर करीब 1000 मुस्लिमों के भीर ने ट्रेन पर पत्थरों से हमला करना शुरू कर दिया इसके बाद पेट्रोल और जोलन शील समागरी डालकर 6 भोगी को आग लगाती किसी भी राम भक्त को बाहर निकलने का मौका तक नहीं दिया गया और सभी 69 राम भक्त जल कर मर गये अरोप है कि उसी रात करीब 11 बजे तब के मुख्यमंतरी नरेंद्र मोदी ने अपातकाल मीटिंग बुलाई थी इस मीटिंग में नरेंद्र मोदी ने अपसरों से कहा था कि ऐसे काम नहीं चलेगा सबक सिखाने के लिए कुछ करना पड़ेगा और इसके बाद गुजरात उपद्रों हुए लेकिन इन आरोपों को सुप्रीम कोर्ट खारिज कर चुकी है और पिये मोदी को सुप्रीम कोर्ट ने बेगुना साबित कर दिया है इसके साथ ही इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया था कि नरेंद्र मोदी पर लगाये गए सभी आरोप जूठे हैं इस रिपोर्ट में बताया गया था कि गुजरात उपद्रों में जो कुछ भी हुआ उसकी वज़ा गोदरा कांड था अगर गोदरा कांड में राम भक्तों के साथ ऐसा हाथसा नहीं होता तो शायद गुजरात उपद्रों भी नहीं होता IPS संजीव भट और समाज सेवित तीस्ता सितलवार जैसे लोग जिन्होंने पैसे लेकर मोदी को फसाने की साजिस रची थी इस वक्त सुप्रीम कोट के आदेश के बाद जेल में बंद हैं जाच में तो ये भी खुलासा हुआ था कि गुजरात उपद्रों के बाद मोदी को फसाने के तीस्ता सितलवार को सोनिया गांधी के इशारे पर फंडिंग भी की गई थी ऐसे में सवाल है कि गुजरात उपद्रों का नाम लेकर सिर्फ मुस्लिमों का दुख ही क्यों दिखाया जाता है बीबीसी की डॉक्यमेंटरी में सिर्फ गुजरात उपद्रों को दिखा कर मोदी को टार्गेट किया गया है लेकिन जिस गोधरा कांड की वज़ा से गुजर आप देते हुए देश को सचेत किया है और कहा है कि देश में लोगों के बीच दरार पैदा करने की कोशिस की जा रही है इससे सचेत रहने की जरूरत है पियम मोदी ने कहा कि इस तरह के प्रयाद सफल नहीं हो पाएंगे सिर्क देश को भड़काने और आपके अंदर जहर फै झाल